नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
अब हम अपना Chemistry स्टार्ट कर रहे हैं यहाँ से, ठीक है। फिजिक्स का हमने सब कुछ इंपॉर्टेंट जो था वो देख लिया है। हम सॉल्यूशंस के टाइप्स देखेंगे और उनके एग्जाम्पल्स देखेंगे। ये एग्जाम्पल्स, अ, आपको लिखे मिलेंगे और पूछेगा ये किस चीज का सोल्यूशन है या फिर वाइस वर्सा। अब लिक्विड लिक्विड में, ठीक है, अल्कोहल वाटर में, ब्रोमीन का सोल्यूशन कार्बन डाइसल्फाइड में, सल्फ्यूरिक एसिड का सोल्यूशन पानी में, ये सब लिक्विड इन लिक्विड है। सॉलिड और लिक्विड, शुगर का वाटर में, अब शुगर तो सॉलिड होती है ना, आयोडीन का सोल्यूशन कार्बन टेट्राक्लोराइड में, लेड का सोल्यूशन मरकरी में, जेली हो गया, स्टार्च हो गया, प्रोटीन हो गया, सोल हो गया, ये सब एग्जाम्पल्स हैं सॉलिड और लिक्विड के। Solution of gas in liquid मतलब सॉलिड मिलाया जा रहा है किसी लिक्विड में, इसका मतलब ये है यहाँ पे। अब कोई गैस मिलाई जा रही है लिक्विड में, हाइड्रोजन का सोल्यूशन जो है पैलेडियम मेटल में, या फिर कैम्फर का सोल्यूशन हवा में। लिक्विड की बात करें सॉलिड में, अब अभी आपने देखा था सॉलिड का लिक्विड में, अब हम देखेंगे उल्टा, मरकरी का थैलियम में, वाटर का शुगर में, उल्टा कर दो ना, और वाटर का सॉल्ट में, इस तरीके से हो जाएगा। सॉलिड का सॉलिड में, जिंक का कॉपर में, टिन का कॉपर में, एल्यूमिनियम का कॉपर, जिंक, निकल, ये सब एलॉयज होते हैं बेसिकली। ये गैस इन गैस, ये तो आपको पता ही है, मिक्सचर, गैस तो है ही मिक्सचर ऑफ एयर, मतलब जो एयर है वो मिक्सचर ऑफ गैसेस ही तो है, बहुत सारी गैसेस का मिश्रण ही तो है हवा। लिक्विड का गैस में ब्रोमीन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, अमोनिया हो गया, वाटर सोल्यूशंस में अगर ब्रोमीन को वाटर में डालो, कार्बन डाइऑक्साइड को वाटर में पास करो, क्लाउड्स हो गए, फॉग हो गया, ये सब क्या है, ये लिक्विड गैस में ही तो मिक्स है। सॉलिड का गैस में आयोडीन का सोल्यूशन हवा में, स्मोक, इस सब में। गैस का लिक्विड में कार्बन डाइऑक्साइड का सोल्यूशन पानी में, हाइड्रोजन क्लोराइड का सोल्यूशन बेंजीन में। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हो गए, ये बड़े फेमस वाले एग्जाम्पल्स हैं जो पूछे जा सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा एग्जाम्पल्स और भी हो सकते हैं। अब आप एलिमेंट्स और उनके एलोट्रोप्स देख लीजिए, ठीक है। कार्बन का डायमंड, ग्रेफाइट, वुड, चारकोल और आपका बोन चारकोल और ये ब्लड चारकोल, ये सब, ठीक है।
अब आप आगे देखिए, फॉस्फोरस। फॉस्फोरस का व्हाइट या येलो फॉस्फोरस एलोट्रोप है, red phosphorus, black violet phosphorus, oxygen का ऑक्सीजन है और ओजोन है। ओजोन से समझे ओ थ्री। देखिए एलोट्रोपी या फिर एलोट्रोपिज्म क्या होती है, किसी केमिकल एलिमेंट्स का एग्जिस्ट करना दो या दो से ज्यादा फॉर्म में, मतलब सेम फिजिकल स्टेट होएगी लेकिन मॉडिफिकेशन हो जाएगा स्ट्रक्चरल, समझे? मतलब एक ही तत्व कई रूपों में जब मिलता है तब उसको हम एलोट्रोप बोलते हैं। और सबसे ज्यादा तो किसके होते हैं, सबसे ज्यादा तो कार्बन के हैं allotropes, carbon black, gas carbon भी आता है इसी में। सल्फर का देख लो, rhombic sulphur, monoclinic sulphur, amorphous, plastic sulphur, ये सब हैं इसी की फॉर्म, स्ट्रक्चर सेम है, स्ट्रक्चरल मतलब प्रॉपर्टीज सेम है, लेकिन एग्जिस्ट कर रहा है दूसरी फॉर्म में। भाई ओजोन जो है एज ओ टू भी एग्जिस्ट कर रहा है और ओ थ्री भी एग्जिस्ट कर रहा है, तो ये कहलाता है एलोट्रोप्स। चलो अब देखो कंपैरिजन देखेंगे हम एलिमेंट्स का जो मिले, मिलते हैं लिविंग और नॉन लिविंग सब्सटेंसेस में। देख लो अब हाइड्रोजन पाया जाता है अर्थ के क्रस्ट में भी और ह्यूमन बॉडी में भी। अर्थ के क्रस्ट में कितने परसेंट ऑफ वेट है इसमें दिया हुआ है ये 0.14 और इसमें 0.5। कार्बन देखो 0.03, 18.5, देखा कितना इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट एलिमेंट है ह्यूमन बॉडी का carbon. Oxygen 46.6 highest and 65.0 highest in humans. Nitrogen बहुत ना के बराबर, मिनिस्कल मतलब ना के बराबर है अर्थ क्रस्ट में, 3.3 ह्यूमंस में है। सल्फर 0.03, अ, 0.03 और ये 0.3। अ, सोडियम 2.8, 0.2, कैल्शियम 3.6, 1.5, मैग्नीशियम 2.1, 0.1 और सिलिकॉन 27.7 यहाँ हमारी बॉडी में नेग्लिजिबल अमाउंट होता है। ठीक है, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना, हाईएस्ट पूछ सकता है कई बार, तो ऑक्सीजन ध्यान रखना हमारी बॉडी में। अब कुछ इंफॉर्मेशन है रिलेटेड टू सम एलिमेंट्स, देख लो। जो वो पीरियोडिक ग्रुप जिसमें सबसे ज्यादा गैसियस एलिमेंट्स पाए जाते हैं वो है जीरो ग्रुप। लाइटेस्ट एलिमेंट, सबसे हल्का एलिमेंट कौन सा है? हाइड्रोजन। एलिमेंट जिसकी एटॉमिसिटी है equal to 1, inert gases हैं वो सारी। कौन कौन सी इनर्ट गैसेस कमेंट करके बताओ मुझे। हैवीएस्ट एलिमेंट कौन सा है? इंपॉर्टेंट है ऑस्मियम, पलट के पूछेगा, हमारी test series का भी क्वेश्चन है ये। सबसे ज्यादा अबंडेंट एलिमेंट ह्यूमन बॉडी का, अभी आपने ऊपर देखा ऑक्सीजन। लाइटेस्ट मेटल एलिमेंट पूछ रहा है ये, यहाँ तो सारे मेटल्स नॉन मेटल्स में से, यहाँ पे मेटल तो लिथियम है। एलिमेंट जो केरोसिन में रखा जाता है आपको पता है सोडियम है वो। मेटल जो लिक्विड स्टेट में मिलता है रूम टेम्परेचर पे, you know that very well, mercury. एक मेन एलिमेंट जो इन्वॉल्व है बोन्स और टीथ के डेवलपमेंट में, तो सबका सही होगा। एक नॉन मेटल, अभी मेटल देखा मरकरी, जो नॉन मेटल है जो लिक्विड स्टेट में है रूम टेम्परेचर में, वो ब्रोमीन है। test series का क्वेश्चन है ये भी। जो एलिमेंट हाईएस्ट इलेक्ट्रॉन एफिनिटी दिखाता है वो है क्लोरीन। सबसे बढ़िया कंडक्टर इलेक्ट्रिसिटी का चांदी, सिल्वर। सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है फ्लोरीन।
नॉन मेटल जो इंडक्टर कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, ग्रेफाइट बहुत इंपॉर्टेंट है ये। सबसे ज्यादा पावरफुल ऑक्सीडाइजर फ्लोरीन। सबसे ज्यादा मेलिएबल मेटल, मेलिएबल समझते हैं जिसको आप खींच सकते हो into thin sheets and wires, वो है गोल्ड। सब कितने एलिमेंट्स अब तक जाने गए हैं 118, ये याद रखना, कम चांस है आने का, पर फिर भी। सबसे ज्यादा रिएक्टिव नॉन मेटल कौन सा है? फ्लोरीन। सबसे ज्यादा reactive metal element caesium. Total elements जो हैं नेचर में ऑब्टेनेबल जो हैं बेसिकली 98। टोटल आर्टिफिशियली मेड एलिमेंट्स 20 हैं। आयोनाइजेशन पोटेंशियल सबसे ज्यादा किसकी है जो आयंस बना सके? हीलियम की। सबसे अबंडेंट एलिमेंट अर्थ पे ऑक्सीजन में है, जिसकी सबसे कम है आयोनाइजेशन पोटेंशियल सीजियम। और सबसे अबंडेंट मेटल एलिमेंट पूछ रहा है, ये तो टोटल पूछ रहा है, ये मेटल एलिमेंट ये है आपका एल्यूमिनियम। तो ये आपको थोड़ी सी चीजें हैं, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस इस पे आते ही आते हैं। चलिए अब हम कुछ मेटल्स के मिनरल्स और ओर्स देखेंगे, ठीक है। मेटल देख लीजिए, Na sodium, rock salt, trona, child saltpetre, आपने ये मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में पढ़ा होगा, बोरेक्स, ग्लोबेराइट और क्रायोलाइट। तो ये याद रखना, थोड़ा पूछ लेता है कई बार। के, के क्या होता है? पोटेशियम। सिल्वाइन, कार्नेलाइट और स्कोनाइट। मैग्नीशियम, मैग-, मैग्नेसाइट, डोलोमाइट इंपॉर्टेंट, कार्नेलाइट, किसराइट ये भी इंपॉर्टेंट है, एप्सम सॉल्ट और एप्सोमाइट। कैल्शियम देख लो, लाइमस्टोन, कैल्साइट, जिप्सम, फ्लूरोस्पार और फॉस्फोराइट, सारे इंपॉर्टेंट हैं ये। कॉपर का चाल्कोपराइट, चाल्कोसाइट, क्यूप्ट्राइट और मैलाचाइट और एजुराइट, ये इंपॉर्टेंट है, थोड़े अनयूजुअल हैं। एल्यूमिनियम के बॉक्साइट, क्रायोलाइट, कोरोंडम और डायस्पोर। अब यहाँ पे इसका एमजी का एक और दिया हुआ है पायरोलुसाइट। और स्ट्रॉन्शियम का देख लो कैसिट्राइट, मैंगनीज का मैंगनाइट, हॉस्नेमाइट, आपका AG silver is native silver, argentite और कैराजाइराइट। जिंक, जिंक ब्लेंड, फ्रैंकलिनाइट, कैलामाइन और आपका जिनसाइट, आपने सुना होगा लैक्टोकैलामाइन, वो यही होता है। पीबी लेड, गलीना इंपॉर्टेंट, चेरोसाइट और मैटलोकाइट। एफई आयरन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ये, magnetite, haematite, limonite, siderite, iron pyrites. आप मुझे बताएंगे इसमें से बेस्ट कौन सा होता है, सबसे ज्यादा आयरन कंटेंट किसमें होता है? एच जी इज मरकरी और सिनेबार। तो ये इंपॉर्टेंट वाले हो गए आपके, ये इंपॉर्टेंट हैं, वाकई ही आते हैं ये चीजें, ठीक है। अब एल्यूमिनियम के कुछ एलॉयज देख लो आप। एल्यूमिनियम ब्रॉन्ज, ठीक है, इसमें कॉपर होता है और क्या होता है एल्यूमिनियम। कॉम्पोजिशन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस पता होना चाहिए। यूटेंसिल्स हो गए, सिक्के वगैरह बनने में काम आता है ये। मैग्नीलियम, एम जी, ए एल और C U F E, copper iron, magnesium और एल्यूमिनियम, ये एरोप्लेन की मैन्युफैक्चरिंग में यूज होता है। एरोप्लेन की स्पेलिंग गलत है, कोई बात नहीं। निकलॉय में एल्यूमिनियम, कॉपर और निकल, निकलॉय, ठीक है, एरोप्लेन ये फिर से गलत है। ड्यूरेल्यूमिन, ये कॉपर, मैंगनीज, मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम, ये प्रेशर कुकर्स, एरोप्लेन, फिर से एरोप्लेन, ये आपका अब आपको याद हो जाएगा, एरोप्लेन की स्पेलिंग इतनी गलत थी तो आपको ये सारे के सारे याद हो जाएंगे एलॉयज।
कुछ मेजर एलॉयज हैं, उनके कंपोनेंट्स और यूजेस, ये इंपॉर्टेंट है और काफी कंफ्यूजिंग भी। तो चलिए कोई बात नहीं, हिम्मत रखनी है और चेहरे पे रखनी है एक बड़ी सी मुस्कान कि चेहरे से बाहर चली जाए और पढ़ते रहना। ब्रास, कॉपर और जिंक इंपॉर्टेंट। कॉम्पोजिशन लिखा हुआ है, आप लोगों की सहूलियत है, आप देख लीजिए बस। वायर्स, मशीन के पार्ट्स और बर्तन एंड ऑल। ब्रॉन्ज, कॉपर और स्ट्रॉन्शियम आपका यूटेंसिल और स्कल्पचर्स, मूर्तियां बनती हैं। आर्टिफिशियल गोल्ड क्या होता है? कॉपर और एल्यूमिनियम होता है, और ज्वेलरी और स्कल्पचर्स बनने के काम आता है। करेंसी मेटल समझते हैं, जिसके कॉइन्स एंड ऑल बनते हैं, कॉपर, स्ट्रॉन्शियम और आपका कॉइन्स बनाने के ये काम आता है। अच्छा, एलॉयज पे जो क्वेश्चन आएगा वो आपका मैच द फॉलोइंग में भी आ सकता है, ठीक है, ये बात आपको याद रखनी है। तो ये हमने देख लिया है कॉपर, स्ट्रॉन्शियम, फॉस्फोरस और गन मेटल। गन मेटल देख लो भाई, बड़ा इंपॉर्टेंट है। कॉपर, स्ट्रॉन्शियम और जिंक, ये गन्स और मशीन पार्ट्स में होता है। बेल मेटल, बेल समझते हैं, घंटियां, वो बनने के लिए कॉपर और स्ट्रॉन्शियम होता है। कॉपर और निकल होगा तो कॉन्स्टेंटन हो जाएगा, वायर की तरफ तौर पे यूज होता है ये। मोनाल मेटल, वो डायरेक्ट पूछ लेगा कॉम्पोजिशन, कॉपर, आयरन और निकल, ठीक है, स्कल्पचर्स या फिर एल्कली रेजिस्टेंट कंटेनर्स जो होते हैं ना, वो बनाने के लिए। डेल्टा मेटल क्या होता है? कॉपर, जिंक और आयरन। ये बेयरिंग समझते हैं, बॉल बेयरिंग्स जो होते हैं वो बनाने के लिए, वॉल्व्स, प्रोपेलर्स, वाटर वेसल्स जो होते हैं उनके, वो सब बनाने के लिए। मुंज मेटल, मुंज कुछ याद आ रहा है uttarpradesh वालों को इससे? कॉपर और जिंक कॉइन्स बनाने के लिए। रोजेस मेटल, ये आपका बीआई, लेड और स्ट्रॉन्शियम, ठीक है, ये आपका किस लिए यूज होता है आप देख सकते हैं, फ्यूज मेकिंग के लिए, ठीक है, bismuth basically, BI is bismuth, हाँ, फ्यूज मेकिंग के लिए, ऑटोमेटिक वाले जो होते हैं। टाइप मेटल लेड और आपका स्ट्रॉन्शियम, ये होता है आपका, अ, forming types of printing mines के लिए, ठीक है, म, अ, वहां पे यूज होता है ये प्रिंटिंग माइंस में। तो ये चीज आपको थोड़ा सा ध्यान रखनी है, ठीक है। एंटीमनी वाला जो, जहां पे एंटीमनी आ जाएगा वो आप याद रखना, forming type of printing mines. अब वुड मेटल देख लो, ये इंपॉर्टेंट है, ये डायफ्रेम बनाने के काम आता है एक्चुअली, और इसके जो, इसका जो कॉम्पोजिशन है वो आपको थोड़ा देख लेना चाहिए। देखिए क्या हो गया, लेड, बिस्मथ, स्ट्रॉन्शियम और कैडमियम, ठीक है, आर एक होता है बेसिकली ना ये। जर्मन सिल्वर, अब जर्मन सिल्वर में क्वेश्चन पूछा जाता है कि जर्मन सिल्वर में क्या सिल्वर होता है? तो देखो होता है, कॉपर, जिंक है, निकल है। जर्मन सिल्वर में सिल्वर नहीं होता, ये यूटेंसिल्स और स्कल्पचर्स और ज्वेलरी वगैरह में भी काम आता है ये। डच मेटल, कॉपर और जिंक।
मशीन पार्ट्स और चीप ज्वेलरी। मैग्नीलियम, एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम, एयरक्राफ्ट और एरोप्लेन, भैया एरोप्लेन तो हर जगह ही गलत है। Duralumin, aluminium, magnesium, copper, aeroplanes, और ये ठीक है, एरोप्लेन नहीं है ना, ये प्रेशर कुकर। एल्यूमिनियम ब्रॉन्ज में एल्यूमिनियम और कॉपर होता है, यूटेंसिल्स हो गए, स्टैम्प्स हो गए, ज्वेलरी वगैरह। फॉस्फोर ब्रॉन्ज, कॉपर, स्ट्रॉन्शियम और पी, फॉस्फोरस, ये रेडियो इंस्ट्रूमेंट्स बनाने के लिए। नाइक्रोम देख लो, निकल हो गया, क्रोमियम भी होता है इसमें, आयरन भी होता है, ठीक है, एस आई ओ टू भी होता है, सिलिकॉन ऑक्साइड, और मैंगनीज भी होता है, जिंक भी होता है। ये इलेक्ट्रिक हीटिंग कंपोनेंट्स बनाने के काम आता है। सोल्डर, सोल्डर क्या होता है भाई, इंपॉर्टेंट है, लेड और स्ट्रॉन्शियम, इलेक्ट्रिकल इंडस्ट्री में तो आपको पता है। Alnico, steel, aluminium, nickel, copper, ठीक है, तो कोबाल्ट, नॉट कॉपर, कोबाल्ट, तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। चलो मैन्युफैक्चर ऑफ मैग्नेट्स में स्टेनलेस स्टील, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, बड़ा सुनते हैं ना हम, स्टेनलेस स्टील का कुकर है, ये है, कढ़ाई है, इसमें क्या होता है, आयरन होता है, क्रोमियम होता है, निकल होता है, और सी, सी से क्या होता है भाई, व्हाट इज सी, ये तो पता होगा आपको, कार्बन है ये। Making motorcycles and utensils, manganese steel, manganese iron, ये गिर्डर और एनकेजिंग और ग्रिंडिंग मशीन्स जो होती है ना बेसिकली सेफ्स में और रेलवे ट्रैक्स में, वहां यूज होता है। क्रोमियम स्टील, क्रोमियम, कार्बन और iron, cutting tools, machines, bullets. Nickel steel, nickel, carbon और iron, electric wires, propeller shafts, armours, heavy जो फाइटिंग इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं वो। Tungsten steel, chromium, carbon, manganese और आयरन, सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स और ये सब बनाने के लिए। क्रोम वैनेडियम स्टील, वैनेडियम होता है इसमें ऑब्वियसली, और क्रोमियम होता है और आयरन होता है। ये एक्सल्स, शाफ्ट्स, फ्रेम्स और ये सब बनाने के काम आता है। एक्सल समझते हैं, एक्सल बेसिकली बेंट टाइप होता है, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए, मतलब बार बेंट टाइप, धुरी बेसिकली, गाड़ी के जो दो पहिए होते हैं ना, उनको जो कील, कीली या फिर कील जोड़ती है उसको एक्सल कहते हैं, समझ गए ना आप, वो जो लंबा सा होता है वो। चलिए कुछ नेचुरली अकरिंग एसिड्स देखेंगे अब हम, ठीक है। विनेगर आप जानते हैं बहुत यूज होता है चाइनीज खाने में, एसिटिक एसिड है इसमें। ऑरेंज में सिट्रिक एसिड होता है, टैमरिन में टार्टरिक एसिड होता है, ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं, सब रिपीटेड, सब आते रहते हैं, बार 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 सवाल आता है इस पे। टमेटो, टमाटर में क्या होता है, ऑक्सैलिक एसिड होता है, मैलिक एसिड होता है, सिट्रिक एसिड होता है। एप्पल में भी होता है मैलिक एसिड, बताइए होता है नहीं होता है। Sour milk that is curd में लैक्टिक एसिड होता है, लेमन में सिट्रिक एसिड होता है। एंट स्टिंग समझते हैं, चींटी के काटने में मीथेनोइक एसिड होता है, मिल्क में भी होता है थोड़ा सा, अब बी के स्टिंग में भी होता है मीथेनोइक एसिड। तो ये कुछ चीजें हैं, छोटी सी टेबल है, थोड़ा सा ध्यान रख लो।
कुछ कॉमन सॉल्ट्स, ठीक है, और उनके यूजेस। कैल्शियम हाइपोक्लोराइट, ये अब डायरेक्ट पूछेगा आपसे कि bleaching powder is called calcium hypochlorite, calcium chloride लिख देगा, हाइपो नहीं लिखेगा। ऐसे देखो सवाल कैसा आएगा उससे रिलेटिव पढ़ाई करोगे तो ज्यादा सही होगा, अदरवाइज सही नहीं है, ठीक है। अब ब्लीचिंग पाउडर है ये और इसका फॉर्मूला आप देख सकते हैं, फॉर्मूला इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पर कई बार हो सकता है यही लिखा हुआ आ जाए तो इसलिए यहाँ पे दिया हुआ है। ये अल्कलाइन होता है, एसिडिक नहीं होता है। ये कूल और ड्राई प्लेसेस में रखा जाता है, ऑर्गेनिक मटेरियल्स और मेटल से दूर। और स्विमिंग पूल यूज करने के लिए इसका बहुत काम आता है, वाटर डिसइंफेक्ट करने के लिए भी, पेपर में भी यूज होता है एज ब्लीचिंग एजेंट। है ही जब ब्लीचिंग पाउडर, आपको पता है ब्लीचिंग पाउडर तो आपके घरों में भी यूज होता होगा। और chloroform C H C L three जिसका फॉर्मूला है उसको बनाने में, और अनश्रिंकेबल वूल जो होती है, मतलब जो श्रिंक नहीं होती धुलने के बाद, उसमें भी ये ब्लीचिंग पाउडर लगाया जाता है। कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट क्या होता है? ये पीओपी सबके घर में हो रखी होती है आजकल, C S O four dot half H two O. ये जिप्सम को 100 डिग्री पे हीट करने पे मिलता है। ये व्हाइट कलर का पाउडर होता है, जब पानी में मिक्स करते हैं तो ये बहुत जल्दी सॉलिड हो जाता है। आपने कभी पॉटरी वगैरह भी बनाई हो तो हो सकता है कुछ लोग जो पेंटिंग वेंटिंग करते हो वो इसका बहुत यूज करते हैं। ये आपको पता है कहाँ यूज होता है भाई? प्लास्टर इसी से होता है, chalk, fire retardants, toys, decorative items, और आपको होम कंस्ट्रक्शन में तो होता ही होता है। पोटेशियम नाइट्रेट के एन ओ थ्री, ये एक सलाइन सॉल्ट है अल्कलाइन नेचर का। इसका कलर होता है व्हाइट से ग्रे। ये सॉल्युबल है और फ्लेमेबल है पानी में, और एक्सेलरेट करता है कंबशन, मतलब जलना किसका, सब्सटेंसेस का। फर्टिलाइजर्स में, ग्लास में, गन पाउडर में, मेडिसिन में, टूथपेस्ट में भी यूज होता है जो सेंसिटिव टीथ के लिए होते हैं, उसमें होता होगा फिर ये सेंसोडाइन में। और ऑक्सीडाइजर के रूप में भी यूज होता है ये रॉकेट फ्यूल में। Sodium chloride that is common salt NaCl, ठीक है। इस पे क्वेश्चन आया था एक बार सीडीएस में बहुत बढ़िया कि महात्मा गांधी ने एनएसीएल को ऐसे लिखा हुआ आया था, काफी साल पुराना क्वेश्चन है। खैर ये सी वाटर में यूज होता है, ब्रैकिश वाटर्स में, मिनरल फॉर्म में, और ये रिएक्शन होता है ना सोडियम हाइड्रोक्साइड और क्लोरीन का, तब मिलता है ये। आपको पता है फूड इसके बिना क्या है, हुँ? टाटा नमक के बिना कुछ नहीं है। तो फूड प्रिपरेशन में, pickle preservation, as a preservation भी, और मेल्ट करता है ये फ्रोजन आइस। आपको पता है जो बहुत ठंडी कंट्रीज होती है उसमें नमक ही स्प्रे करते हैं। बेकिंग सोडा और सोडियम हाइड्रोक्साइड के मैन्युफैक्चर में भी नमक यूज होता है। सोडियम हाइड्रोक्साइड ये है कॉस्टिक सोडा NaOH, ठीक है। और ये व्हाइट सॉलिड आयोनिक कंपाउंड होता है जो वाटर और सोडियम का एक्शन होता है ना ऑक्साइड्स पे, तब मिलता है। ये कंप्लीटली सॉल्युबल है ये वाटर में, और ये एब्जॉर्ब करता है मॉइस्चर और कार्बन डाइऑक्साइड जो प्रेजेंट होता है हवा में। सोडियम सॉल्ट्स, डिटर्जेंट्स इसमें होता है ये, वुड पल्प के मैन्युफैक्चर में होता है ये, और रिफाइनिंग बॉक्साइट और जो होती है ना, किसका और है बॉक्साइट, एल्यूमिनियम का भी ऊपर देख के आए हो ना, उसकी रिफाइनिंग में, और इंडस्ट्रियल क्लीनिंग एजेंट भी है ये। अब है आपका वॉशिंग सोडा, तो आपको पता है N A two C O three sodium carbonate, bicarb, देखो बेकिंग सोडा वॉशिंग सोडा के बीच के डिफरेंसेस याद रखना, ठीक है। ये आपको पता है प्योर सोडियम कार्बोनेट व्हाइट होता है, ओडरलेस होता है और मॉइस्चर एब्जॉर्ब करता है, टेस्ट इसका पंजेंट सॉल्टी होता है और अल्कलाइन सोल्यूशन फॉर्म करता है वाटर में। ग्लास, पेपर, सोप, बोरैक्स, ये वेटिंग एजेंट है ब्रिक मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में, जो गीला करते हैं ना ब्रिक्स को सेट करने में, वहां यूज होता है ये। और परमानेंट हार्डनेस पानी की भगाता है ये। और फोमिंग एजेंट तो है ही ये टूथपेस्ट में। और आपका बेकिंग सोडा आपको पता है व्हाइट फाइब्रो सॉलिड है, ये तो बहुत यूज होता है, बहुत फाइन सा होता है, सॉल्टी सा होता है ये, ऑलमोस्ट सिमिलर होता है वॉशिंग सोडा को। फायर एक्सटिंग्विशर होता है और आपको पता है ये लीविंग एजेंट, लीवनिंग एजेंट होता है, मतलब raising agent basically food preparation में, जो आपके केक्स, फ्राइज, पैनकेक्स, ब्रेड्स और ये सब बनते हैं ना, तो ये इसमें इसको राइज करता है ये। तो ये है बेक्ड फूड्स में, बेकिंग इंडस्ट्री में बहुत ज्यादा यूज है इसका, ठीक है। तो अभी सबसे इंपॉर्टेंट सॉल्ट्स हमने देख लिए हैं, आपको ध्यान रखने हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं, पीएच। पीएच देखेंगे कुछ कॉमन सब्सटेंसेस का। तो मतलब ऐसे कई बार ऐसा होता है ना कि पूछ लेता है, ठीक है। चलो अच्छा, पीएच क्या होता है आपको पता है ये बात? पीएच लेवल किसको बोलते हैं भाई? किसी जो कोई पदार्थ है मान लो, उसका अम्ल या क्षार के स्तर को मापने की इकाई है पीएच। मेजरमेंट किसका? लेवल ऑफ एसिड और एल्कली। अच्छा, पीएच की फुल फॉर्म क्या होती है पता है किसी को? पोटेंशियल ऑफ, ओ ज्यादा बड़ा बन गया ना, potential of what? H for hydrogen, ठीक है। चलो, सैचुरेटेड सोल्यूशन NaOH का भी ऊपर देख के आए हो ना, NaOH sodium hydroxide, इसका सैचुरेटेड सोल्यूशन देखो कितना होता है इसका, 15 होता है। अच्छा ये ज्यादा होगा कम होगा ये क्या? अच्छा मापने का वो क्या होता है आपका, मतलब लेवल क्या होता है बेसिकली? ये पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन है तो सबको पता है, ये स्केल है जिससे स्पेसिफाई होता है कि कोई चीज एसिड है या लिक्विड है, एसिडिटी और बेसिसिटी बेसिकली ये डिनोट करता है। तो और क्या बोलते हैं इसका क्या होता है, जिनका पीएच 7 से कम होगा, लेस देन 7, वो होंगे क्या? एसिड। जिनका पीएच 7 से ज्यादा होगा वो क्या होंगे? बेसिक। तो इतना ध्यान रखना बस। तो ये सैचुरेटेड NaOH तो बेसिक सोल्यूशन है, 0.1 M NaOH solution कितना है? 13 है, तो ये भी बहुत बेसिक है। लाइम वाटर तो आपको पता है 10.5, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया ये तो एसिडिटी वाले पेशेंट्स को देते हैं, 10 है इसका। एग वाइट, सी वाटर सब ये अल्कलाइन है। ह्यूमन ब्लड देख लीजिए आप क्या है, एसिडिक है। और मिल्क 6.8, मतलब जो कम होगा वो एसिड होगा, मतलब उल्टा बता दिया मैंने, समझ गए ना आप, मतलब <laughs> फीलिंग समझ गए ना। और आपका जो ह्यूमन सलाइवा 6.4 है, ब्लैक कॉफी देख लीजिए एसिडिक होती है, टमाटो जूस भी एसिडिक होता है 4.2, सॉफ्ट ड्रिंक्स और विनेगर भी एसिडिक है, लेमन जूस देखिए कितना ज्यादा एसिडिक है, गैस्ट्रिक जूस आपको पता है 1.2 होता है, मतलब हमारे पेट में ही एसिड है। HCl hydrochloride solution देख लीजिए कितना है, कॉन्सेंट्रेटेड HCl देख लीजिए, तो प्रॉपर एसिड्स हैं भयंकर, ठीक है।
चलो अब कुछ सोर्सेज देख लो नेचुरल एसिड्स के। एसिटिक एसिड अभी ऊपर भी देखे थे, इथेनॉइक एसिड बोलते हैं इसको, सिरका, vinegar. Formic acid, methanoic acid अभी देखा था, एंट स्टिंग, बी स्टिंग, थोड़ा सा मिल्क में भी होता है ये। सिट्रिक एसिड या फिर विटामिन सी, इसको एस्कॉर्बिक एसिड कहते हैं। ये गूसबेरी, गूसबेरी क्या होता है? आंवला, लेमन, ऑरेंज, और जनरली जो सिट्रस फ्रूट्स होते हैं, फ्रूट्स होते हैं जो मेडिटेरेनियन टाइप ऑफ क्लाइमेट में पाए जाते हैं, वो वाले फल, उनमें सिट्रिक एसिड बहुत अच्छा होता है और बहुत होता है, मतलब आंवले, आंवले में तो बहुत ही ज्यादा होता है। लैक्टिक एसिड किसमें होता है? कर्ड में, दही में। ऑक्सैलिक एसिड किसमें होता है? टमेटो में और स्पिनच, पालक में। टार्टरिक एसिड ग्रेप्स में होता है, टैमरिन में होता है, सिट्रस में होता है, बनानास में होता है, और जो खट्टे आम होते हैं, कैरी जिनको बोलते हैं, कैरी, उसमें होता है। मैलिक एसिड मैंने आपको अभी बताया था, एप्पल में होता है, पियर्स में होता है। बेंजोइक एसिड ग्रास में होता है, बड़ा इंपॉर्टेंट है, ग्रास में, समझ रहे हैं, घास में, पत्तियों में होता है, यूरिन में होता है, ये आ चुका है। टैनिक एसिड किसमें होता है? टी में होता है, चाय में। ग्लूटामिक एसिड वीट में होता है, ग्लूटेन पाया जाता है ना इसमें, ग्लूटन, तो उसी से डिराइव्ड है ग्लूटामिक एसिड, ठीक है। चलो अब आपको पता है एसिड बेस इंडिकेटर्स कैसे होता है? लिटमस पेपर test होता है, एक पतली सी स्ट्रिप होती है, तो अगर ब्लू मतलब नेम, अगर मान लीजिए ब्लू लिटमस आप test कर रहे हैं और वो एसिड में डालेंगे तो वो रेड हो जाएगा, बेस में डालेंगे तो उसमें कोई चेंज नहीं आएगा। रेड लिटमस test हो रहा है, अगर उसको रेड में डालोगे, एसिड में डालोगे तो वो रेड हो जाएगा और बेस में डालोगे तो वो ब्लू हो जाएगा। सबसे इंपॉर्टेंट यही है। टर्मरिक में डालोगे, अगर टर्मरिक को अगर एसिड में डालोगे तो कोई चेंज नहीं होगा और बेस में डालोगे तो रेड हो जाएगा। मिथाइल ऑरेंज रेड हो जाता है, किसकी प्रेजेंस में? एसिड की प्रेजेंस में, और येलो हो जाता है बेस की प्रेजेंस में। फिनोफ्थलीन कलरलेस है ये, कोई चेंज नहीं होता इसमें, और यहाँ पे ये पिंक हो जाता है। इसका तो एक्सपेरिमेंट भी होता है क्लासेस में, ठीक है। चलो अब कुछ बेस है और वो कहाँ पाए जाते हैं ये देख लो। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड लाइम वाटर, चूने के पानी में, चूना समझते हो ना, चूना। अमोनियम हाइड्रोक्साइड ये क्लीनिंग एजेंट है, ग्लास की स्पेशली, मतलब स्पेशल होता है ये ग्लास की विंडोज को साफ करने के लिए। और साबुनों में क्या होता है? सोडियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, और मिल्क ऑफ मैग्नीशियम मैंने भी आपको बताया, मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है, ये एसिडिटी एंड ऑल वाले पेशेंट्स को दिया जाता है, ठीक है। अब कुछ एसिड हैं और एल्कली और बेस देख लो उनके टेस्ट, मतलब क्या एक्चुअली क्या डिफरेंस है। इसका टेस्ट सिट्रस होता है, मतलब सिट्रस का मतलब खट्टा, पंजेंट, गंदा, मतलब एसिड ऐसा होता है। और एल्कली थोड़ा सा कड़वा होता है, कसैला होता है। ये ब्लू लिटमस को टर्न कर देता है रेड में, ब्लू को रेड बना देता है, ये रेड को ब्लू बना देता है, ठीक है। एग्जाम्पल्स ये सब अभी ऊपर आपको मैं बताती हुई आई हूँ, आप बिल्कुल देख सकते हैं एक बार इसको। तो इतना मैं मतलब I hope इतनी चीजें क्लियर है आपको, और अब हम आगे बढ़ेंगे।
चलो अब हम अल्कोहल देखेंगे। ये हाइड्रोक्सी डेरिवेटिव होता है, OH होता है ना एंड में, किसका, एलिफैटिक हाइड्रोकार्बन्स का, जैसे कि C H three O H example हो गए इसके। तो कुछ फॉर्मूला और नेम्स दिए हुए हैं। फॉर्मूला देख लो, सी एच थ्री ओ एच क्या होता है, methyl alcohol, C H three C H two O H ethyl alcohol, C H three C H two C H two O H N propyl alcohol. देख सकते हो बस एक बार, C H three whole two C H O H isopropyl alcohol, और आपका C H three C H two whole two C H two O H N butyl alcohol isobutyl alcohol, फिर आपका S butyl alcohol, T butyl alcohol. एक बार देख सकते हो आप, इतना कोई खास इत-, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो जो कॉमन नेम्स है ना एसिटिक एसिड और वो सब, वो इंपॉर्टेंट है। अब कुछ इन ऑर्ग-, अ, कुछ ऑर्गेनिक कंपाउंड्स देख लेते हैं और उससे फैक्ट्स और यूजेस, जैसे भी ऊपर देखा था। तो नाइट्रोबेंजीन क्या होता है, C six H five N O two, ये लाइट होता है, येलो कलर का ऑयल होता है, इसमें बिटर आमंड लाइक ओडर होती है, मतलब कड़वे बादाम जैसी स्मेल होती है, और इसको ऑयल ऑफ मिरबेन भी कहते हैं। ये एनिलाइन बनाने में काम आता है बेंजीन से, एनिलाइन बनाने के काम आता है मैंने बताया। और एक ट्राइनाइट्रोबेंजीन आपने टीएन भी सुना होगा, एक्सप्लोजिव होता है, ये विस्फोटक होता है, ये बनाने के भी, भी काम आता है। और जो पॉलिशेज होती हैं, डाइज होती हैं रंगने वाली, और सोप्स, उनमें भी ये काम आता है। Dichloromethane C H two C L two, ये कलरलेस है, वॉलेटाइल है, मतलब, अ, वो पकड़ लेता है, अ, आग, और स्वीट स्मेलिंग लिक्विड है ये, समझते हैं, मीठी मीठी सुगंध है इसमें। अनसॉल्युबल है वाटर में, लेकिन कुछ ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में ये सॉल्युबल है। तो ये जो होता है ये सॉल्वेंट, अम, के तौर पे काम आता है, और जैसे पेंट वेंट नहीं लग जाता सरफेस पे, उसके लिए काम आता है ये। और कैफीन हटाने में टी और कॉफी से, और ये एरोसोल स्प्रे प्रोपेलेंट की तरह भी काम करता है, ये होता है ये, ठीक है। अ, एक आपने वो सुना होगा, क्या बोलते हैं, जैसे पेंट वगैरह, अ, छु-, छुटाते हैं हम, तो, अ, क्या होता है वो टर्पेंटाइल ऑयल, वो रेजिन से प्राप्त होता है पाइन की ट्री से, ठीक है। तो ये उसी की तरह का, but it is organic compound. Methyl isocyanide gas, आपको पता है ये भोपाल गैस ट्रेजेडी वाली गैस है, C H three N C O, colourless, toxic है, फ्लेमेबल है, लिक्विड है, इरिटेशन प्रॉब्लम्स, डेथ, मतलब बहुत ही फेटल गैस है ये। तो 1984 की जो भोपाल गैस ट्रेजेडी थी वो इसी गैस के लीकेज की वजह से हुई थी। ये इंटरमीडिएट प्रोडक्ट है, अ, जो कार्बन, कार्बोनेट के इंसेक्टिसाइड्स होते हैं उसके मैन्युफैक्चर में ये काम आती है, और रबर और गम बनाने के भी काम आती है। टीयर गैस, इसको लैक्रोमेटर भी कहते हैं, ये आपको पता है किस लिए काम आती है। मस्टर्ड गैस या फिर sulphur mustard, C two H eight C L two S, ये क्या होता है, सल्फर डाइक्लोराइड जो होता है उसका रिएक्शन होता है इथाइलिन के साथ, बहुत टॉक्सिक होती है ये, मस्टर्ड लाइक, मतलब सरसों की तरह इसकी महक होती है, और ये जो अगर आपके कॉन्टैक्ट में आ गई ना स्किन के तो उछाला कर देगी उस पर, तुरंत ब्लिस्टर कर देगी। वर्ल्ड वॉर वन में ये जर्मन आर्मी ने यूज किया था as a weapon against the British and Canadian forces, मतलब कि ये वॉर्स में भी यूज हो चुकी है। DDT, dichloro diphenyl trichloro ethane, colourless है, ओडरलेस है, मतलब कोई स्मेल नहीं है, टेस्टलेस है, क्रिस्टलाइन केमिकल है ये। इसमें इंसेक्टिसाइडल प्रॉपर्टीज हैं, ऐसा डिस्कवर किया गया 1939 में बाय पॉल हरमन मुलर, और इस बात के लिए उनको नोबेल प्राइज भी मिला 1948 में।
के, के कॉन्टैक्ट में contact chemical against various insects की तरह पे इसकी पोटेंशियल है, ठीक है। याद रखना ये, ये फैक्ट पूछा जा सकता है। इसको मलेरिया और टाइफस का ट्रीटमेंट के लिए यूज किया गया ड्यूरिंग वर्ल्ड वॉर टू, और इसको इंसेक्टिसाइड्स के तौर पे भी यूज किया गया, लेकिन एनवायरमेंटल साइड इफेक्ट्स की वजह से ये अब बहुत रेयरली यूज होती है। एस्पिरिन आप जानते हैं एसिटाइल सैलिसिलिक एसिड होता है, ये नेचुरली मिलता है, एक विलो ट्री होती है, इससे बैट्स भी बनते हैं बहुत अच्छे, बल्ले खेलने वाले, उसकी छाल से मिलता है, बार्क से मिलता है। ये फीवर, प्लेन, पेन, इन्फ्लेमेशन आपको पता है बहुत कॉमन दवाई है। Naphthalene C ten H N H eight देखी होंगे आपने, गोल गोल बॉल्स होती हैं, क्रिस्टलाइन सॉलिड होता है ये, सिंपलेस्ट पॉलीसाइक्लिक एरोमेटिक खुशबूदार होता है ना, हाइड्रोकार्बन है, ये कोल तार से ऑब्टेन किया जाता है। डिसइंफेक्टेंट के तौर पे यूज होता है। मॉथ बॉल्स जो इंसेक्ट्स को आप डालते हैं ना सर्दियों की, उसमें कपड़ों में डाला जाता है। ये प्रोड्यूस करता है स्पेशल इफेक्ट्स फायरवर्क्स में भी, पायरोटेक्निक्स होती है ना, और प्लास्टिक रोल्स और डाइज के मैन्युफैक्चर में भी नैप्थलीन यूज होता है। ट्राइनाइट्रोटोलुइन टीएनटी फॉर्मूला देख लो, ये येलो कलर का सॉलिड केमिकल सब्सटेंस है जो कब मैन्युफैक्चर किसने किया मैन्युफैक्चर, जूलियस विलब्रांड ने जर्मनी में 1863 में। एक्सप्लोजिव प्रॉपर्टीज हैं इसमें, ऐसा पाया गया कब 1893 वन में बाय कार्ल हॉसरमैन। और ये एक्सप्लोजिव होता है रॉक्स वगैरह तोड़ने के लिए, military purpose, industrial area, mining में वहाँ यूज होता है टीएनटी। ग्लूकोज आप फॉर्मूला पता होगा आपको अच्छे से, कार्बोहाइड्रेट है, सिंपल सुक्रोज या फिर डेक्सट्रोज भी बोलते हैं इसको, वाइन की मैन्युफैक्चरिंग में, स्वीट्स के प्रिजर्वेशन में, फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग में इसके तो बहुत यूज है। यूरिया, इसको कार्बामाइड भी कहते हैं, आपको पता है, ये पहला ऑर्गेनिक मटेरियल है जिसको किसी आर्टिफिशियली सिंथेसाइज किया किसी लेबोरेटरी में, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये। 46% नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है यूरिया में, तो नाइट्रोजन कंटेनिंग कंपाउंड्स जो हैं एनिमल्स में, उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ये उनके मेटाबॉलिज्म में। आपको पता है ये क्या यूज होता है नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर, स्किन और हेयर कॉस्मेटिक्स में भी यूज होता है ये। फॉर्मल्डिहाइड पता है फॉर्मल्डिहाइड क्या होता है, जिसमें प्रिजर्व करके नहीं रखते थे पहले क्लासेस में, वो छिपकली कॉकरोच वगैरह जो प्रिजर्व होते थे वो इसी में तो होते थे। यूरिया प्लास्टिक्स, एक्सप्लोजिव्स में यूरिया नाइट्रेट बनता है ना इससे एक्सप्लोजिव। क्लोरोफॉर्म, ये बेहोश बेहोश करने वाली, जो पुराने पिक्चरों में तो यही दिख, दिखता था। सी एच सी एल थ्री, इसको ट्राइक्लोरोमीथेन भी कहते हैं, कलरलेस थिक लिक्विड होता है ये, स्वीट अरोमा होती है इसकी। इसमें क्या होता है, लाइट की प्रेजेंस में इसमें एक टॉक्सिक गैस फॉर्म हो जाती है, फॉस्जीन। तो क्लोरोफॉर्म जो है वो कलर्ड बॉटल्स में रखा जाता है हमेशा। आपको पता है ये एनेस्थेटिक के तौर पे भी यूज होता है, सीडेट करने के लिए पेशेंट को सर्जरी के वक्त। सॉल्वेंट्स है, fats, oils, rubbers, waxes, rolls. C F Cs, chlorofluorocarbons, environment में बहुत पढ़ेंगे आप, एनवायरमेंट की listing में आप देखेंगे ये चीज। मैन मेड ऑर्गेनिक कंपाउंड है, मैन मेड, याद रखना ये मैन मेड है, ये लाइन लिखी आ सकती है नेचुरली अकरिंग, गलत मत करके आना। देखो फैक्ट के साथ साथ अपना विवेक, अपना कॉमन सेंस लेके जाना है पेपर में, ठीक है।
तो इसमें क्या होते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसमें क्लोरीन, फ्लोरीन और कार्बन होते हैं, इनको फ्रियॉन्स कहते हैं। ये नॉन टॉक्सिक है, नॉन फ्लेमेबल है, लेकिन ये ओजोन लेयर डिप्लीट करती है और ग्रीन हाउस गैस को इंक्रीज करती है। वो आपने अगर एनवायरनमेंट थोड़ा सा भी पढ़ा है तो आपको पता होगा कैसे वो रिएक्शन काम करती है जिससे ओजोन डिप्लीट होती है। अब मैं आपको किसी और वीडियो में बता दूंगी, इसमें तो नहीं है टाइम। देखिए एसी और रेफ्रिजरेंट्स में यूज होती है as refrigerants, solvent dry cleaning में, और डी ग्रीजिंग सॉल्वेंट मतलब ग्रीज हटाने के लिए, और aerosol propellants. Chlorobenzene C six H five C L, ये एरोमेटिक ऑर्गेनिक कंपाउंड है, कलरलेस है, फ्लेमेबल है, फ्लेमेबल है, ठीक है। ये डीडीटी है, ये मैन्युफैक्चर किसमें यूज होता है, इंसेक्टिसाइड में, जैसे कि और दूसरे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को बनाने के लिए फेनॉल, एनाइलिन, क्लोरोनाइट्रोबेंजीन, अभी ऊपर देख के आए हो ना, तो ये जो है आपका सारे हमने इंपॉर्टेंट वाले देख लिए, ठीक है। याद रखना इनको, ये आते हैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये चीजें, और थोड़ा ध्यान से एक आध बार देख के जाना वीडियो। चलो तो अब हम कुछ पॉलीमर देखेंगे, कुछ मोनोमर्स और उनके uses, mono M E R S, ठीक है। अच्छा, पॉलीमर क्या होता है? देखो, पॉलीमर कोई भी क्लास ऑफ नेचुरल या सिंथेटिक सब्सटेंस है जो कि बहुत सारे बड़े मॉलिक्यूल से मिलके बना होता है, जिसको हम बोलते हैं मैक्रो मॉलिक्यूल्स। अच्छा, बड़ा होगा आपने बेसिक। और ये जो मैक्रो मॉलिक्यूल्स हैं ये मल्टीपल्स होते हैं इन्हीं मोनोमर्स के, मतलब मोनोमर्स जो हैं वो थोड़ी सिंपलर केमिकल यूनिट्स हैं। और पॉलीमर्स क्या, बहुत सारे मटेरियल्स, अ, मतलब कॉम्पोजिशन होता है पॉलीमर्स, जैसे कि प्रोटीन्स में होता है, सेलुलोज में होता है, न्यूक्लिक एसिड्स में होता है। तो इतना मतलब ये बेसिक सा बताया मैंने आपको। कुछ जैसे आपने नेचुरल पॉलीमर्स सुने होंगे, अ, सिल्क हो गया, हेयर प्रोटीन, केराटिन होता है हेयर में, डीएनए हो गया, तो ये होते हैं बेसिकली, अ, पॉलीमर्स, ठीक है। बहुलक एक्चुअली बोलते हैं इसको, ओके। चलिए, मतलब ऐसे थोड़ा सा मैंने बताया है, बाकी, अ, इंपॉर्टेंट ये कभी नहीं आएगा कि पॉलीमर क्या होता है, ठीक है। चलो आप देख लो, पॉलीथीन आपको पता है, है ना, और इसका मतलब इथाइलिन, इसका ये मोनोमर हो गया, और इसके यूजेस क्या होते हैं, टॉयज आपको पता है, तो पॉलीथीन का तो बहुत ज्यादा है ही। पॉलीविनाइल क्लोराइड पीवीसी, तो इसका मोनोमर, मोनोमर क्या है इसका, विनाइल क्लोराइड, ये रेनकोट्स में, हाउस पाइप में और इन सब में यूज होता है। पॉलीटेट्राफ्लूरोइथाइलिन पीटीएफई या फिर टेफ्लॉन, तो बहुत लड़कों को बहुत पता होगा, टेफ्लॉन कोटिंग होती है ना, आ, किस पे होती है, टेट्राफ्लूरोइथाइलिन इसका मोनोमर है। नॉन स्टिक यूटेंसिल्स आते हैं, गास्केट्स आती हैं। बेकेलाइट आपने सुना होगा, ये पेपर में भी आ चुका है पहले। फॉर्मल्डिहाइड प्लस फिनॉल, ये इलेक्ट्रिक स्विचेस, पॉटरी, इन सब के मैन्युफैक्चरिंग में बहुत काम आता है। पॉलीइथाइलिन टर्थलेट पेट पीईटी, ये टर्थैलिक एसिड और इथाइलिन ग्लाइकॉल से इसका मोनोमर होता है। ये बॉटल्स, कैंस, इन सब के मैन्युफैक्चरिंग में काम आता है। कैंस होते हैं ना, नाइलॉन 66, एडिपिक एसिड और हेक्सामिथाइलिन डायमंड। अब देखिए ब्रश का जो हार्ड हेयर होता है, सिंथेसाइज्ड फाइबर्स जो होते हैं पैराशूट्स मेकिंग में और मेटल की जगह पे बेयरिंग्स में। नाइलॉन 6 और पर्लॉन, ये कैप्रोलैक्टम होता है, fibres, plastics, tyre cord, rope. Terylene, ethylene glycol plus terephthalic acid, washable clothing जो होती है, टायर कार्ड्स होते हैं, सेफ्टी बेल्ट, टेंट्स, केवलार बहुत इंपॉर्टेंट है। Terephthalic acid plus one minus four diamine benzene, bullet proof jackets. Lexan या फिर पॉलीकार्बोनेट, ये क्या होता है? Diethyl carbonate plus bisphenol A, ठीक है। वायर, फायर प्रूफ विंडो और सेफ्टी हेलमेट्स बनाने के लिए काम आता है ये। टेक्सॉल क्या होता है ये आपको पता है, पैसिफिक यू ट्री होता है। आप गूगल करके देखिएगा पेड़, ये छाल से बनता है इस यू ट्री की, और ये इस एंटी कैंसर प्रॉपर्टीज इसमें पाई जाती हैं। ये आपको इसलिए कराए जा रहे हैं कि कई बार डायरेक्टली क्वेश्चन इस पे आ जाता है, बाकी इंपॉर्टेंट ये listing ही है, मतलब इसी तरीके से इंपॉर्टेंट है, वो कभी नहीं पूछेगा पॉलीमर क्या होता है एंड दिस एंड that. चलो कैलोरिफिक वैल्यूज दी हुई हैं किस कुछ फ्यूल्स की। और ये देखो काउडंग केक की बहुत ज्यादा होती है, देख रहे हो सिक्स थाउजेंड टू, मतलब कम होती है, सिक्स थाउजेंड टू एट थाउजेंड। फिर वुड्स की होती है, फिर कोल की है, फिर पेट्रोल की है, देखिए केरोसिन ऑयल की है, फिर डीजल की है, फिर मीथेन की है, फिर सीएनजी, ओके, एंड ये आपकी एलपीजी, बायोगैस और हाइड्रोजन। अच्छा, कैलोरिफिक वैल्यू को सिंपल अमाउंट में बताऊं तो मैं क्या होता है, ये अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी है। पहले तो आपको ये पता होना चाहिए ये है क्या, ये अमाउंट ऑफ हीट एनर्जी है जो कि किसी फूड या फिर फ्यूल में प्रेजेंट होती है, जो कैसे डिटरमिन की जाती है किसी के कंप्लीट कंबशन पे, किसी स्पेसिफिक क्वांटिटी पे, कांस्टेंट प्रेशर और नॉर्मल कंडीशंस में, ठीक है। इसको कैलोरिफिक पावर भी कहते हैं। और इसकी यूनिट क्या होती है कोई बताएगा मुझे? अच्छा यूनिट आप कमेंट डाउन करके बताइए, ऐसे आप खुद तो कुछ सर्च करेंगे नहीं। कैलोरिफिक वैल्यू की आप मेरे को यूनिट बताइए क्या होती है, वैसे तो दी हुई है पर आप मुझे कमेंट करके बताइए एक बार। चलिए ओके, टाइप्स ऑफ सोप्स और उनसे रिलेटेड कुछ फैक्ट्स देखेंगे हम। तो डिश वॉशिंग सोप, इसको किचन सोप बोलते हैं, ग्रीस, फैट, स्टेन्स, जर्म्स हटाती है यूटेंसिल से। ये मिक्सचर होता है सोडियम लॉरेट सल्फेट का, sodium dodecyl benzene sulphonate का, लैक्टिक एसिड का, और इसके साथ इसमें फ्रेग्रेंस ऐड की जाती है, ठीक है। ये बेसिक है। अब उसके अलावा उसमें आपके नमक है किसी सोप में, और किसी में आजकल राख, राख समझते हैं आप, पतंजलि की खासकर डिश, डिश वॉशिंग सोप आती है, उसमें राख भी पाया जाता है, वो बताते हैं बहुत अच्छा होता है, इससे हाथ वाथ नहीं फटते हैं। लेकिन ये सब कुछ एडिशनल एंड ऑल है, ये जो है ये बेसिक है।
ट्रांसपेरेंट सोप्स ये जो होती हैं ये हॉट मेथड ऑफ मैन्युफैक्चरिंग के से बनाई जाती हैं। इसको ट्रांसपेरेंट बनाने के लिए सोप्स को, ट्रांसपेरेंट सोप्स का एग्जाम्पल क्या हो सकता है, पियर्स ले लीजिए, इथाइल अल्कोहल डाला जाता है बहुत हाई टेम्परेचर पे। लिक्विड सोप, ये तो आपको पता है बहुत चलन में है आजकल। पोटेशियम हाइड्रोक्साइड कॉमनली यूज होता है इसमें, और ये कॉम्प्लिकेटेड है प्रोसेस सॉलिड सोप से बनाना इसका। टॉयलेट सोप या फिर ब्यूटी सोप जिनको बोलते हैं, ये हाई क्वालिटी ऑयल्स या फैट से बनती हैं, स्पेसिफिक कलर्स फ्रेग्रेंसेस ऐड की जाती हैं। इनमें एल्कली, अ, कम होता है और ग्लिसरी-, ग्लिसरीन कंटेंट ज्यादा होता है, मॉइस्चराइजिंग होती है ये बहुत। लॉन्ड्री सोप्स ये आपको पता है क्लोथ से ग्रीस, सॉलिड पार्टिकल्स ये सब हटाने के लिए होती हैं, तो इसमें sodium silicate, borax, sodium carbonate, sodium rosinate ये सब मिलाया जाता है। मेडिकेटेड सोप, इसमें एंटीसेप्टिक्स और डिसइंफेक्टेंट्स डाले जाते हैं। और बियर्ड शेविंग सोप्स, ये क्रीम या फोम के फॉर्म में होती हैं। अब फोम ज्यादा बनाने के लिए इसमें एक गम डाला जाता है, रोजिन, जो इसमें ऐड किया जाता है, ठीक है, फोम के लिए। चलिए, बहुत इंपॉर्टेंट, इससे क्वेश्चन आया था हमारे, कहीं पे ये क्वेश्चन कवर्ड नहीं था, हमारे लिस्टिंग वीडियो से ही ये क्वेश्चन आया था, तो फिर से आपको कराया जा रहा है क्राउन ग्लास। और आप मुझे जरा कमेंट करके ये बताएँगे कि इस टेबल में से क्वेश्चन आया कौन से पार्ट में से था, क्योंकि आप लोग खुद मेहनत बहुत कम कर रहे हैं आजकल। ये आपके पास पूरा टेबल है, इसमें से कहाँ से आया था क्वेश्चन आपको मुझे ये बताना है कमेंट करके, ठीक है। अब क्राउन ग्लास देख लो। क्राउन ग्लास क्या होता है, sodium oxide plus potassium oxide plus silicon dioxide. Eye glass lenses होते हैं, चश्मा वश्मा लगाते हैं हम, लेंस कार्ट वाले बहुत यूज कर रहे होंगे इसे ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स में। क्वार्ट्ज ग्लास या सिलिका ग्लास, ये प्योर सिलिकॉन डाइऑक्साइड होता है। बल्ब जो होते हैं ना अल्ट्रावायलेट लैंप्स के, या फिर कंटेनर्स जो होते हैं केमिकल रिएजेंट्स के, लेबोरेटरी इक्विपमेंट्स, इनमें इनका काम आता है। क्रूक्स ग्लास, सीरम ऑक्साइड और सिलिका होता है, ये यूवी रेस को एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी रखता है। कौन सा glass? Crookes glass, sun glasses में, इसलिए इसका यूज होगा। फोटोक्रोमिक ग्लास, सिल्वर क्लोराइड होता है इसमें, या फिर और कोई सिल्वर हेलाइड होता है। ये जो ग्लास है ये ब्लैक हो जाता है सन की प्रेजेंस में, ठीक है। लेंसेज, जनरल ग्लासेस के सन ग्लासेस में इसका काफी यूज देखा जाता है। जेना ग्लास, ये जिंक प्लस बेरियम बोरोसिलिकेट, ये बेस्ट टाइप ऑफ ग्लास है, इंपॉर्टेंट। ये बॉटल्स जो बहुत हाईली रिएक्टिव केमिकल्स होते हैं वो इसमें रखे जाते हैं। सॉफ्ट ग्लास, सोडा ग्लास या सोडा लाइम ग्लास, ये sodium carbonate, calcium carbonate plus silica, silicon dioxide. General utensils हो गए, doors and windows, tube lights, laboratory equipment, जो नॉर्मल ग्लास ग्लास होते हैं ना जिसमें हम पानी पीते हैं, बोरोसिल के ग्लास अलग हैं, बोरोसिल के बोरोसिलिकेट हैं, ठीक है। Hardened glass, potash lime glass, potash glass, silica, potassium carbonate, calcium carbonate, ये होता है इसमें। ये लेबोरेटरी इक्विपमेंट्स के, के लिए यूज होता है। बीकर्स, फ्लास्क, टेस्ट ट्यूब्स होती है ना जो हीट रेजिस्टेंट होते हैं। Pyrex glass, sodium borosilicate glass, इसमें silica plus boron trioxide, sodium plus aluminium होता है। Chemical equipments, car head lamps, ये सब में यूज होता है। Flint glass, sodium plus potassium plus lead silicate, बहुत हाई रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है इसका, तो इसलिए ये telescope lens, prism, artistic objects, ये सब बनाने के लिए काम में आता है। बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है ये, इसको हल्के में नहीं लेना है, इसको रिवाइज कर लेना है एक दो बार, क्वेश्चन फिर से आ सकता है, रिपीट बहुत होते हैं ना क्वेश्चंस, ठीक है। अब कुछ कॉस्मेटिक्स दिए हुए हैं और उनका कॉम्पोजिशन। परफ्यूम में क्या होता है, एरोमेटिक ऑयल्स होते हैं, एरोमेटिक कंपाउंड्स, अल्कोहल्स, कुछ अल्कोहल फ्री भी होते हैं, अतर जो होते हैं, सुना होगा आपने। अतर नगरी कौन सी है uttarpradesh में, बताइए जरा। Water solutions, benzyl acetate, benzaldehyde, ethanol, camphor. Deodorants और एंटीपर्सपिरेंट्स जो होते हैं, इसमें एल्यूमिनियम क्लोरो नाइट्रेट होता है और एल्यूमिनियम जिरकोनियम होता है, ट्राइक्लोरोहाइड्रिक्स ग्लिसरीन होता है, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्सी ब्रोमाइड होता है। आपको ये सब रटना नहीं है प्लीज, क्योंकि कुछ बच्चे जरूर कमेंट करेंगे आप पढ़ती जा रही हैं, कुछ समझा नहीं रही हैं, इसमें समझाने के लिए कुछ है नहीं, तो आपको बस याद रखना है। शेविंग क्रीम में स्टेरिक एसिड होता है, मिस्टेरिक एसिड होता है, potassium hydroxide, glycerine, ethanol, linalool या फिर कोई aromatic oil compound. Essential oils अगर आपको पता हो, टी ट्री, लेमन एसेंशियल्स, आजकल तो बहुत चल रहा है ये सब। मॉइस्चराइजर्स में स्किन मॉइस्चराइजिंग क्रीम होती है, पेट्रोलैटम होता है, पैराफिन नाइलॉन होता है, जिसके ऊपर आजकल सब ब्रांड्स कर रहे हैं कि पैराफिन फ्री और, अ, टॉक्सिन्स फ्री और ये सल्फेट फ्री शैम्पू चल रहे हैं आजकल। मिनरल ऑयल होता है, मिनरल ऑयल फ्री, ये बत-, अच्छा नहीं बताते ना इसको। ग्लिसरीन, प्रोपाइलाइन, ग्लाइकोल और प्रोटीन। लिप बाम्स में इसमें बीज वैक्स या कार्नोला, ये कार्नोला होगा, carnauba wax, camphor, cetyl alcohol, lanolin, paraffin, petroleum. Vaseline petroleum jelly है, पैराफिन वैक्स होता है इसमें, not good for human health. Mineral oil, multi hydrocarbon होते हैं। शैम्पू में देखिए होता है ना, sodium lauryl sulphate, citric acid, parabens, paraben free बहुत चल रहा है ना आजकल, Mamaearth, methyl paraben, ethyl paraben, butyl paraben, ethanol, sodium chloride. Mamaearth में से कोई देख रहा है तो I have no, I, in fact I like your products, लेकिन इस बात के पीछे नहीं पड़ना है, ठीक है। चलिए, मतलब ऐसे बहुत सारे ब्रांड्स हैं ना, नॉट इवन मामा अर्थ, बहुत सारे ब्रांड्स हैं आजकल ऐसे आयुर्वेदिक ब्रांड्स आ रहे हैं जिसमें शैम्पू बताया जा रहा है सल्फेट फ्री यूज करना चाहिए। नेल पॉलिश, नेल पेंट में ethyl acetate, butyl acetate, nitrocellulose, toluene होता है। नेल पॉलिश रिमूवर में क्या होता है, एसीटोन। अब कुछ नेल पॉलिश रिमूवर ऐसे आ रहे हैं एसीटोन फ्री, पढ़ के देखना कभी, लड़कियों को पता होगा। Ethyl acetate, benzyl alcohol. Vermilion, vermilion क्या होता है, सिंदूर होता है vermilion. Mercuric sulphide, red lead, ठीक है। लिपस्टिक में देखिए waxes, oils, antioxidants, pigments, emollients होते हैं, मॉइस्चर और लुब्रिकेटिंग सब्सटेंसेस होते हैं। तो ये uppsc में भी आ चुका है इस, इसमें से क्वेश्चन, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको इंपॉर्टेंट कराई जा रही हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब, अब हम देखेंगे major uses of radio isotopes, ठीक है। अच्छा, अब रेडियो आइसोटोप्स देखेंगे, पहला देखो, हाँ ये रेडियो एक्टिव आइसोटोप्स होते हैं किसी एलिमेंट के, तो पता होगा आपको। तो कोबाल्ट 60, सीजियम 137, देखिए ये कैंसर और ट्यूमर्स के ट्रीटमेंट में यूज होता है, ध्यान रखिएगा ये दोनों नाम इंपॉर्टेंट है ये। फॉस्फोरस 32, ये ट्रीटमेंट ऑफ बोन डिजीजेस, हड्डी संबंधित बीमारियों में काम आता है और फोटोसिंथेसिस की जो स्टडी होती है उसमें। गामा रेज ये प्रिजर्व करती हैं ग्रेन्स को, वेजिटेबल्स को, फिश को बहुत लंबे टाइम तक, मतलब पेरिशेबल आइटम्स को ये प्रिजर्व करती हैं। कार्बन 14, कार्बन 14 test करता है effect of fertilizers on plants, मतलब कि प्लांट्स पे फर्टिलाइजर्स का क्या असर हो रहा है। एमेरिशियम 241, ये क्या करता है, ऑयल वेल्स होते हैं, तेल के कुएँ, उनकी लोकेशन को डिटरमिन करने में हेल्प कराता है और ये मेजर करता है मेटल की जो शीट्स होती हैं उनकी यूनिफॉर्म थिकनेस। सोडियम 24 देख लीजिए, ये लोकेट करता है लीक्स वगैरह, जो इंडस्ट्रियल पाइपलाइंस होती है ना और जो ऑयल वेल studies होती है उसमें अगर कुछ लीकेजेस वगैरह हैं तो उसको ये लोकेट करने में हेल्प करता है। यूरेनियम 235, ये आपको पता है ये फ्यूल होता है न्यूक्लियर पावर प्लांट्स में और प्रोपल्शन सिस्टम में शिप्स के। कैलिफोर्नियम 252, ये मॉइस्चर कंटेंट कितना है मिट्टी में ये बताता है, रोड्स बिल्डिंग्स के कंस्ट्रक्शन के वक्त बहुत काम आता है ये। कार्बन 14, सी फोर्टीन कार्बन डेटिंग पढ़ा होगा आपने, ये एज ऑफ फॉसिल्स बताता है। यूरेनियम और लेड दोनों 238 और 206 ध्यान रखना, ये यूरेनियम लेड डेटिंग में अर्थ की एज कैलकुलेट करने में, एंशिएंट रॉक्स की एज कैलकुलेट करने में ये काम आता है। रुबिडियम और स्ट्रॉन्शियम, ये पढ़ लीजिए 87 और 86, ये, ये भी डेटिंग में काम आता है, मतलब एज ऑफ रॉक्स और मिनरल्स में, ये पढ़ा है आपने एनसीईआरटी में वाला कॉन्सेप्ट। पोटेशियम के फोर्टी और आर्गन, अ, ए आर फोर्टी देखिए, अब मैं यहाँ पे आपको बोल रही हूँ, आपने पढ़ा है ये कॉन्सेप्ट, अगर आपने पढ़ा है बहुत अच्छी बात है, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो अब आप एनसीईआरटी खोल के नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि अगर वो कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट होगा तो मैं यहाँ पे बता दूँगी आपको। ये लिस्टिंग वीडियो है, मैं बार-बार कह रही हूँ, इससे क्वेश्चन डायरेक्ट आएँगे, इसको रट लो, खा जाओ, इसको कुछ भी करो, मुझे नहीं पता, द-, 10 बार देख के जाओ वीडियो, भाई तुम्हारा पेपर है, अपने लिए तो करोगे ना मेहनत। इसलिए यहाँ पे दिमाग फोकस नहीं हटाना है अपना, पढ़ते जाओ बस, सोचना बंद कर दो। ये पोटेशियम आर्गन डेटिंग के काम आता है जियोलॉजिक रॉक्स की उम्र बताने के लिए। आर्सेनिक 74 ये प्रेजेंस ऑफ ट्यूमर बताता है। क्वेश्चन डायरेक्ट आएगा, बस ऐसे ही लिखा हुआ, वो नहीं पूछेगा आपने एनसीईआरटी पढ़ी थी या आपने study of civil services से पढ़ा था, कहाँ से पढ़ा था, nothing matters, what matters is आप पेपर में सॉल्व कर पा रहे हैं क्वेश्चन। और यकीन मानिए आप पढ़ के जाइए और फिर आके बताइएगा। आयोडीन 131 ये डिटर्मिन करता है cardiac output, plasma volume, fat metabolism, thyroid gland की कैसी चल रही है फंक्शनिंग, ये सब। फ्लोरीन 59 ये एनीमिया के test में, टीबी के test में यूज होता है। टेक्नीशियम 99 ये ऑर्गन्स के स्ट्रक्चर को स्टडी करने में हेल्प करता है। सोडियम ये वेलोसिटी ऑफ ब्लड फ्लो को मेजर करता है।
कैडमियम 109 ये एनालाइज करता है मेटल अलॉयज को चेक करने के लिए स्टॉक या स्क्रैप सॉर्टिंग, ठीक है। कैल्शियम 47 ये बायोमेडिकल रिसर्चर्स स्टडिंग जो होती है ना सेलुलर फंक्शंस की और बोन फॉर्मेशन की मैमल्स में, उसमें काम आता है। इतना भी याद रह गया ना कि ये चलो मेडिकल फील्ड से रिलेटेड है तो भी क्वेश्चन बन जाएगा। क्रोमियम 51 ये रेड ब्लड सेल की जो सर्वाइवल studies हैं उस पे काम करता है, यूज होता है। कोबाल्ट 57 ये यूज होता है as a tracer, pernicious anaemia जिनको होता है उसको ट्रेस करने के काम आता है। कॉपर 67 जब इसको इंजेक्ट किया जाता है मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज के साथ कैंसर, कैंसर पेशेंट में, तो ये एंटीबॉडीज, अ, को बाइंड करने में हेल्प करता है, ट्यूमर को डिस्ट्रॉय करता है। गैलियम 67 ये मेडिकल डायग्नोसिस में काम आता है। इरिडियम 192 ये पाइपलाइन वेल्ड्स हो गए, बॉयलर हो गए, एयरक्राफ्ट के पार्ट्स हो गए, उनकी इंटेग्रिटी मतलब वो साबुत हैं, ठीक है वो। और ट्यूमर इरेडिएशन होती है ना जिसको ब्रैकीथेरेपी कहते हैं, उसमें भी काम आता है ये। आयरन 55 ये इलेक्ट्रोप्लेटिंग सोल्यूशंस में काम आता है, प्रेजेंस ऑफ सल्फर डिटेक्ट करने के लिए एयर में। क्रिप्टन 85 ये इंडिकेटर की तरह काम करता है लाइट्स में, अप्लायंसेस में, जैसे क्लोथ्स वॉशर है, ड्रायर्स हैं, स्टीरियोज हैं, कॉफी मेकर्स हैं, इस सब में काम आता है ये। डायरेक्ट ये एक्सप्लोजिव्स को भी डिटेक्ट करता है और वोल्टेज रेगुलेटर है ये, ठीक है, ये सब। निकल 63 ये भी डिटेक्ट करता है एक्सप्लोजिव्स को, वोल्टेज रेगुलेटर है, करंट सर्ज को प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट करता है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में। रेडियम 226 ये लाइटनिंग रॉड्स को ज्यादा इफेक्टिव बनाने के काम आता है। सेलेनियम 75 ये प्रोटीन studies में काम करता है लाइफ साइंस रिसर्च में। थोरियम 230 ये कलर्ड ग्लेजेस और ग्लासवेयर जो होते हैं ना उसको कलरिंग और फ्लोरोसेंस, समझते हैं, चमकता है बहुत ज्यादा, वो प्रोवाइड करता है। यूरेनियम 234 ये डेंटल फिक्सचर्स जो होते हैं उसमें काम करता है, like crowns and dentures to provide a natural colour and brightness. तो ये देखो, ये थोड़ा सा एग्जॉस्टिव लिस्ट है, लेकिन एक आध बार पढ़ के जाओगे ना कंफर्टेबल हो जाओगे, कोई ऐसी चीज नहीं है कि नहीं कर सकते हो, ठीक है। चलो आगे बढ़ेंगे। चलिए, तो कुछ केमिकल सब्सटेंसेस हैं, उनके ट्रेड नेम्स और उनके केमिकल फॉर्मूलाज। आपको ट्रेड नेम देके उसका केमिकल नेम पूछ सकता है, केमिकल नेम देके उसका ट्रेड नेम पूछ सकता है, और फॉर्मूला भी आ सकता है, पर आपको मतलब just for your general knowledge आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे ट्रेड नेम दिया हुआ है, केमिकल नेम और फिर केमिकल फॉर्मूला, ऐसी ये तो हम हॉरिजॉन्टली पढ़ लेते हैं। एलम आपको पता है, फिटकरी बोलते हैं जिसको, पोटेशियम एल्यूमिनियम सल्फेट, ठीक है, K two S O four dot A L two S O four whole three dot twenty four H two O. आप फॉर्मूलाज देख ले सकते हैं एक बार। और ट्रेड नेम है इसका हैवी हाइड्रोजन, नहीं sorry, trade name heavy hydrogen, और किसका है ये, ड्यूटीरियम का। कहाँ यूज होता है ड्यूटीरियम, मुझे जरा कमेंट करके बताइए। D, capital D. Red medicine क्या होता है ये, ये जो आपने देखा होगा जनरली जो स्किन स्पेशलिस्ट होते हैं ये बहुत देते हैं इसको, और कोविड के टाइम पे तो ये बहुत चली है, पानी को डिसइंफेक्ट करने के काम आती है। ये होता क्या होता है, पोटेशियम परमैंगनेट, परमैंगनेट होगा, एन आएगा यहाँ पे।
KMnO4 होता है। सिलिका का, सिलिका जो होता है उसका केमिकल नेम क्या है? Silicon dioxide, SiO2। Caustic potash क्या होता है ये? पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, KOH, तो देख चुके हैं आप ऊपर भी। जिमैक्सिन क्या होता है ये? Benzene hexachloride, C six H six C L six. Nitre, potassium nitrate को कहते हैं nitre, K N O three. Carbonyl chloride क्या कहते हैं इसको? फुजीन, सी ओ सी एल टू। और ब्लीचिंग पाउडर को ब्लीचिंग पाउडर ही कहा जाता है। विनेगर, विनेगर, अ, क्या होता है? डाइल्यूट सोल्यूशन होता है किसका? एसिटिक एसिड का। तो घर में घर सब जगह यूज होता है, चाइनीज फूड में इतना यूज होता है ये। C H three C double O H. Lime water क्या होता है? ये भी आप ऊपर देख चुके हैं। कार्बोलिक एसिड फिनॉल को कहते हैं, तो फिनॉल को कार्बोलिक एसिड कहते हैं। और ये रस का फॉर्मूला। जिप्सम क्या, क्या होता है? Gypsum calcium sulphate. Methyl alcohol क्या होता है? वुड स्पिरिट, ये भी हम देख चुके हैं। प्लास्टर ऑफ पेरिस हम देख चुके हैं, कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। और मंड क्या होता है? दिस इज स्टार्च, समझते हैं स्टार्च। और C six H ten O five. Chalk क्या होती है? Calcium carbonate, C S C O three. TBN देखा तो था, ट्राइनाइट्रोबेंजीन। बर्न्ट लाइम, अभी आपने ऊपर क्या देखा था? लाइम वाटर। अब यहां हम देख रहे हैं lime, burnt lime, calcium oxide, C A O. TNT क्या होता है? ट्राइनाइट्रोटूलिन, ये भी, ये भी देखा था हमने। लाइम स्टोन ये होता है कैल्शियम कार्बोनेट, उसी की फॉर्म होती है ये। Grape juice, this is glucose. Marble is calcium carbonate. ये देखो, देखते जाओ जो जो कैल्शियम कार्बोनेट है, वो पूछ सकता है इनमें से कौन सा कैल्शियम कार्बोनेट नहीं है। फॉर्मेलिन, ये 10% सोल्यूशन होता है किसका? फॉर्मल्डिहाइड का, ये इसका फॉर्मूला है। हाइड्रोलिथ कैल्शियम हाइड्राइट होता है। और फ्रियॉन्स क्या होते हैं? Freons is dichloro difluoro carbons, C F two C L two. Ammonium, ammonium chloride होता है। यूरिया कार्बामाइड होता है। Laughing gas is nitrous oxide, important. Chloroform is trichloromethane, important. Litharge, it is lead oxide. Iodoform is triiodomethane, ये दोनों याद रखना, chloroform iodoform. Galena is lead sulphide, PBS होता है। Pyrene is carbon tetrachloride. Red vermilion sindoor, lead peroxide. Phenol is hydroxybenzene. Formula साथ साथ फॉर्मूला देखते जरूर चलें एक बार। White lead is basic lead carbonate. और आपका एमआईसी क्या है? एमआईसी में methyl isocyanate, Bhopal gas tragedy, C H three N C. Salt acid is hydrogen chloride. Common salt क्या होता है? Very important, NaCl. Nitre acid, nitre, nitric acid को ही नाइट्रे एसिड बोलते हैं, ठीक है। बेकिंग सोडा, सोडियम बाइकार्बोनेट। देखिए रट जाएगा आपको अगर आप ढंग से एक बार वीडियो देख लें तो। Muriatic acid is hydrochloric acid, very important. Washing soda is sodium carbonate, baking is bicarb and washing is only carb. Oil of vitriol is concentrate sulphuric acid, H two S O four. Caustic soda is sodium hydroxide. ये तीनों देख के जाना भाई, और फर्क।
Water gas, carbon monoxide and hydrogen, CO plus H two. Chile saltpetre पढ़ा है, एक्सपोर्ट होता था ये यहाँ से, अंग्रेज लेके जाते थे, पोर्चुगीज लेके जाते थे। Sodium nitrate. Bauxite is hydrates alumina, और है ना ये एल्यूमिनियम का, A L two O three dot two H two O. Carborundum क्या होता है ये? Silicon carbide, S I C. Dry ice very important, solid carbon dioxide होता है ये। आर्सीन क्या होता है? This is arsenic hydride. Green cassis it's ferrous sulphate. Blue cassis copper sulphate, blue vitriol नीला थोथा जिसको बोलते हैं इंग्लिश में, हिंदी में सॉरी, आम भाषा में। Magnesia is magnesium oxide. Lithophane ये जिंक सल्फेट और बेरियम सल्फेट का मिक्सचर होता है, Z N S plus B S O four. Horn silver important, silver chloride, ठीक है, सेराग्र गायराइट भी बोलते हैं इसको, AgCl। प्रोड्यूसर गैस मिक्सचर होता है कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ का और N2 का। लूनर कॉस्टिक सिल्वर नाइट्रेट होता है ये AgNO3। मार्श गैस या फिर इसको मार्श गैस का दूसरा नाम क्या है? Methane, CH4। Black zinc, zinc sulphide होता है। सुहागा बहुत इंपॉर्टेंट, बोरैक्स होता है ये। फॉर्मूला देख लो इसका एक बार। White casein it's zinc sulphate, Z N S O four dot seven H two O. Soda ash sodium carbonate. Chinese white zinc oxide. ये थोड़े कंफ्यूजिंग वाले एक बार फिर से देख लेना। ग्लोबर सॉल्ट, ठीक है, sodium sulphate, N A S O four dot ten H two O. Vermilion is mercuric sulphide. Hypo it's sodium thiosulphate, ठीक है। हैवी वाटर क्या होता है? D two O, deuterium oxide. Microcosmic salts ये क्या होते हैं? सोडियम अमोनियम थायोसल्फेट्स होते हैं ये। ग्रीन विट्रियोल हरा थोथा जिसे कहते हैं, हरा कसिस, ये होता है फेरस सल्फेट और आयरन टू सल्फेट, ठीक है। Vitriol of clay it's aluminium sulphate और रेड विट्रियोल क्या होता है? ये होता है कोबाल्ट, कोबाल्ट सल्फेट। तो प्लीज एक बार ये सारी चीजें देख लेना, इंपॉर्टेंट सब कवर करा दी गई हैं, ठीक है। और ये सब सॉल्व करके ये वीडियो देखने के बाद अपना साथ साथ previous year question paper solve करते रहा करो, तो उससे एक बार ये अंदाजा लग जाता होता है, ठीक है। चलो डिफरेंस बताना है हमें डायमंड और ग्रेफाइट के बीच का। आ सकता है क्वेश्चन, डायमंड हार्ड होता है, हार्डेस्ट एलिमेंट है ये, ग्रेफाइट सॉफ्ट होता है। ये इंसुलेटर है इलेक्ट्रिसिटी का, नहीं होती इसमें electricity pass, this is conductor of electricity. ये पेपर पे मार्क्स नहीं बनाता है, ये अगर आप इसको रब करोगे ना पेपर पे तो काले काले मार्क्स बना देगा। इसकी रिलेटिव डेंसिटी 3.52 है, इसकी 2.2 है। इसका स्ट्रक्चर आइसोट्रोपिक होता है इसकी लेयर्स का, और इसकी जो लेयर्स होती हैं लैटिस सरफेस वो हेक्सागोनल होती हैं, ठीक है। ये ज्वेलरी मैन्युफैक्चरिंग के लिए काम आता है, ये नहीं आ सकता है। ये ट्रांसपेरेंट है, कलरलेस है। भाई जितना ज्यादा ट्रांसपेरेंट और कलरलेस डायमंड होगा उतना ज्यादा तो उसका कैरेट होता है, उतना ज्यादा तो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होता है, उस हिसाब से ही उसकी प्राइसिंग होती है मार्केट में। ये ओपेक है और इसका कलर कैसा है? ऐश जैसा, राख जैसा इसका कलर है, ठीक है। समझ आ गई इतनी बातें? कई बार ऐसा हो सकता है ना कि आपसे पूछ ले डिफरेंस।
अब हम इंपॉर्टेंट इन्वेंशंस पे आ गए हैं Chemistry के, फिजिक्स के देखे थे ना जैसे हमने, वैसे ही अब यहाँ देखेंगे हम। क्लोरीन, शेली, भाई इसको याद करना पड़ेगा, पेपर में क्वेश्चंस आते हैं। Covalency Lewis, helium Lockyer, nucleus Rutherford पता है आपको अच्छे से, thorium Berzelius, uranium M H Klaproth, proton Goldstein, official credit जाता है रदरफोर्ड को, इलेक्ट्रॉन जे जे थॉम्सन। ये न्यूक्लियस एक तो, यूरेनियम, इलेक्ट्रॉन आपका प्रोटॉन, ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं। न्यूट्रॉन फिर J Chadwick, octet rule G N Lewis, magnesium Davy, meson Yukawa, positron ये भी इंपॉर्टेंट है Anderson, oxygen important Priestley and Scheele, Scheele का क्लोरीन भी याद रखना। Argon Ramsay and Rayleigh, nitrogen Daniel Rutherford, pH scale Sorensen, heavy water Urey, calcium Davy, potassium भी डेवी, और सोडियम, सोडियम कैल्शियम पोटेशियम तीनों याद कर लो, डेवी और मैग्नीशियम भी, ये एम एम वाले एंड के डेवी है। Isotope Soddy, dilution law Wilhelm Ostwald, Ostwald से याद कर लो, वो आता था ना पोगो चैनल पे ऑसवाल्ड आता था, उससे याद कर लो। कैटलिस्ट बर्जीलियस और हाइड्रोजन कैवेंडिश, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रहेंगी ये चीजें, नहीं रहेंगी? चलिए आगे बढ़ते हैं अब। अच्छा, कॉमन नेम और उसका आईयूपैक नेम आप मुझे कमेंट करके बताएंगे आईयूपैक की फुल फॉर्म, हर चीज नहीं बताई जा सकती आपको यहाँ पे। उसका केमिकल फॉर्मूला और कॉमन लोकेशन या फिर यूज। इंटरनेशनल यूनियन किस चीज का यूनियन है ये बताओ? फॉर्मिक एसिड, मिथेनोइक एसिड है इसका नाम, H C double O H, डंक में होता है। डंक समझते हैं, इंसेक्ट जो काटते हैं, मधुमक्खी वगैरह, और भी जो डंक मारते हैं वो। कार्बोनिक एसिड, कार्बोनिक एसिड होता है O H C double O H. ये फॉर्मूले इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लोकेशन या यूज देख लो, ब्लड और टिश्यूज में होता है, ध्यान रखना ये चीज। एसिटिक एसिड सौ बार देख चुके हो, इथेनॉइक एसिड है ये विनेगर में। प्रोपेनोइक एसिड क्या होता है? स्टोर्ड ग्रेन्स जो होती है ना, मतलब जो फसल वगैरह स्टोर करते हैं उसमें होता है। बॉडी ओडर में होता है ये प्रोपेनोइक एसिड, मिल्क में होता है, चीज में होता है, प्लीज ध्यान रखना ये चीज। Butyric acid very famous, butyric acid butter में पाया जाता है, मक्खन में पाया जाता है, ठीक है। चलो सब्सटेंस, उसके यूजेस और क्या वो करता है बेसिकली, और बस ये सारे इंपॉर्टेंट वाले देखने हैं यहाँ पे। एस्पार्टम बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से सवाल आएगा देख लेना। एस्पार्टम आर्टिफिशियल स्वीटनर है, जो ये आप पीते हैं ना, क्या बोलते हैं, रसना, टैंग, कभी देखना पलट के उस पर लिखा मिलेगा आपको एस्पार्टम। बल्कि ये उसमें बहुत यूज होता है आर्टिफिशियल स्वीटनर, ये जो ठेले पे गोला वोला नहीं बिकता है वो उसमें जो बहुत ही मीठा कर देते हैं उसको, उसमें यूज होता है ये, अच्छा नहीं होता सेहत के लिए। नियोप्रीन सिंथेटिक रबर है, ये तो पता आपको। Sulphur dioxide acid rain, methyl isocyanate, ये वही गैस है जो आपको पता है। Excess of nitrates, blue baby syndrome आया था क्वेश्चन, सबका गलत हुआ था सबका। क्वेश्चन कमेंट करके बताइए मुझे क्या आया था, पिछले साल ही आया था क्वेश्चन।
कमेंट करके बताओ। फ्रियॉन, रेफ्रिजरेंट, बेनेड्रिल, बेनेड्रिल क्या होती है? आती थी दवाई खांसी की, एंटीहिस्टामिन होता था ये। फ्लोराइड पोल्यूशन, ये मॉटलिंग ऑफ टीथ, दांत गलाती है। ओजोन डिप्लीशन, स्किन कैंसर भी हो सकता है इससे। रिंगलमैन स्केल आया था नहीं आया था पेपर में? Use to measure density of smoke, very important, पढ़ के जाना है। यहाँ पे हमारा Chemistry हो जाता है खत्म। अब हम पढ़ेंगे बायो, वो थोड़ा लंबा होगा, सबसे इंपॉर्टेंट भी है, सबसे ज्यादा सवाल बायो से आते हैं। तो अब हम आगे बढ़ते हैं।